Hello friends, welcome to EduHub online classes. दोस्तों, आज राजस्थान स्कूल चपरासी भर्ती के ऊपर डिस्कस करेंगे। कब इसका फॉर्म जारी किया जाएगा, एग्जाम डेट क्या है दोस्तों, एग्जाम मार्च में होने की संभावना बताई जा रही है। क्वालिफिकेशन देखो फ्रेंड्स, पहले इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन थी वो थी पांचवी पास। अब इसके क्वालिफिकेशन को बढ़ाकर संशोधन करके नियमों में ट्वेल्थ पास कर दिया गया है। यह अठारह हजार से भी ज़्यादा पदों पर होने वाली है भर्ती। ठीक है, तो आइए डिटेल में इस भर्ती के बारे में देखते हैं। युवाओं के लिए एक खुशखबरी है, तीन बड़ी भर्तियों पर वित्त विभाग ने दी है जानकारी। आप देख पा रहे हो यहाँ पे चतुर्थ श्रेणी चौपन हजार से ज्यादा खाली पदों को भर्ती प्रक्रिया से भरने के लिए नियमों में संशोधन किया जा रहा है। यानी कि फोर्थ ग्रेड के अंदर 54,000 से भी ज्यादा खाली पद है, उनको भरने का काम किया जा रहा है। अगर मैं स्कूलों में बात करूं तो स्कूलों में आप देख सकते हो दोस्तों कि कुल चतुर्थ श्रेणी के 25,000 है, उसमें से जो खाली हैं, ये खाली की लिस्ट है 18,920 पद जो है खाली है। ये क्यों हुआ दोस्तों? क्योंकि 3,000 से ज़्यादा स्कूलों को, हिंदी मीडियम स्कूलों को इंग्लिश मीडियम में कन्वर्ट किया गया और वहाँ पर हमें जो चतुर्थ श्रेणी यानी कि स्कूल में चपरासी की आवश्यकता है। लेकिन अब इसमें क्वालिफिकेशन के अंदर थोड़ा सा चेंज करके इसको ट्वेल्थ पास कर दिया गया है। 18,381 पदों पर जो नोटिफिकेशन है वो जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। शिक्षा विभाग द्वारा राजस्थान स्कूल चपरासी भर्ती की ये नोटिफिकेशन जो है जल्द जारी किया जाएगा। सरकारी स्कूलों में, राजस्थान में स्कूलों में होगी 18,000 से भी अधिक। तो नियमों में संशोधन किया जा रहा है और भी कुछ नियम हैं जिनमें संशोधन होने के बाद आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। एग्जाम की डेट जो है बताई जा रही है कि मार्च 2023 तक एग्जाम हो सकता है, लेकिन वो भी आगे जाएगा। पहले तो आपके पास ऑनलाइन फॉर्म आएंगे, फिर आप अप्लाई करेंगे, उसके बाद एग्जाम डेट फिक्स किया जाएगा।